जी नमस्कार, मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं ARUNEKHA STUDY में। और जैसा कि आप सबको इन्फॉर्मेशन मिल ही गई होगी कि आप सबका प्री एडमिट कार्ड आ चुका है। और जैसा कि आप सब भी जानते ही हैं कि ये जो प्री एडमिट कार्ड है ये केवल 28 तारीख और 29 तारीख यानी 28 दिसंबर और 29 दिसंबर वालों का ही आया है अभी तक, ठीक है। तो इसी के साथ कुछ और जानकारी है वो भी मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहता हूँ, तो वीडियो के आखिरी तक ज़रूर बने रहिएगा। और जो लोग चैनल पर नए होंगे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे। तो कुछ दिनों पहले आप लोग भी एक देखे होंगे कि एक नोटिस वायरल हुई थी सीटेट की, जिसमें ये लिखा गया था कि 29 दिसंबर से पेपर है, जबकि मैंने बोला था कि वो नोटिस फेक है और काफ़ी बड़े-बड़े यूट्यूब चैनल वालों ने भी ये चीज़ लिख दिया था कि हाँ 29 दिसंबर से आपका पेपर होगा, जबकि मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि वो फेक है। और आप खुद देख सकते हैं कि पेपर आपका 29 नहीं 28 तारीख से ही होने वाला है, ठीक। तो अब एक चीज़ और ये बात आ रही है कि 28-29 वालों का प्री एडमिट कार्ड शो हो रहा है, जिसमें बस एग्जाम सिटी और डेट मालूम चल रहा है। तो जो प्री एडमिट कार्ड जो होता है, जो प्री एडमिट कार्ड होता है उसमें केवल, जैसे कि आप लोग एसएससी का देखे होंगे एडमिट कार्ड, अगर कुछ लोग देखे होंगे एसएससी का एडमिट कार्ड तो वो लोग समझ सकते हैं कि एसएससी के एडमिट कार्ड में क्या होता है कि सबसे पहले आपका आ, एक स्टेटस शो होता है जिसमें आपका एग्जाम सिटी और एग्जाम डेट बताया जाता है और ये लिख दिया जाता है कि आप लोग अपना एडमिट कार्ड 2 दिन या 3 दिन पहले आप लोग डाउनलोड कर पाएंगे एग्जाम डेट के। तो उससे क्या होता है कि अगर आपका सेंटर कहीं दूर है तो आप वहां पे जा सकते हैं, आप अपनी टिकट करा सकते हैं, जो भी सुविधा आपका हो सके वो अपना सुविधा के अनुसार अपनी प्लानिंग कर सकते हैं, ये रहता है। तो जैसे कि इस बार भी सीटेट में क्या हुआ था कि आपसे पहले ही पूछ लिया जा रहा था कि आप कहाँ सेंटर देना चाहते हैं, उसमें बता भी दे रहा था कि कितने सीट्स खाली हैं। तो जैसे मैंने एक अपने फ्रेंड का फिल किया था फॉर्म, तो उसके घर के पास से ग्वालियर नज़दीक है, लेकिन ग्वालियर की सीट फुल हो चुकी थी, उसने लेट कर दिया था, तो उसका सेंटर इंदौर देना पड़ा, तो जो कि थोड़ा दूर है उसके घर से। तो यही रीज़न है कि अगर आपका कहीं मान लो आपने लेट फॉर्म भरा हो तो आपका सेंटर दूर चला गया हो, इस वजह से, तो इस वजह से आपका पहले बता दिया जा रहा है, स्टेटस बता दिया जा रहा है, एक प्री एडमिट कार्ड के नाम देकर आपका स्टेटस बताया जा रहा है आपके एग्जाम का, ठीक। तो ये चीज़ आप लोग समझ लीजिए। इसी के साथ कुछ लोग मुझसे ये पूछ रहे हैं कि क्या इस बार का जो पेपर हो रहा है वो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के साथ एग्ज़ाम हो रहा है या कुछ और रीज़न है। तो सीधी सीधी बात है कि अल्फ़ाबेटिकल तो बिल्कुल नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इस चक्कर में तो आप लोग रहिए ही नहीं कि अल्फ़ाबेटिकल हो रहा है।
और दूसरी चीज़ कि दूसरी चीज़ ये है कि अगर बाकी कोई यूट्यूब चैनल वाला आपको बता भी रहा हो कि इस बार इस पैटर्न पे एग्ज़ाम हो रहा है, इस तरीके से एडमिट कार्ड रिलीज हुआ है, तो बिल्कुल भरोसा ना करिए। किसी के पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। सीटेट ने अपने अकॉर्डिंग जो किया है किया है, ये इसकी जानकारी किसी के पास नहीं है, ठीक। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, फालतू के किसी के बातों में ना आइए और अपनी तैयारी करते रहिए। इसी के साथ मैं एक चीज़ और कहूँगा कि अगर आप सब अपना एडमिट कार्ड चेक कर रहे हो और आपका नहीं दिखा रहा है तो घबराइए नहीं, आप लोग रेगुलर उस चीज़ को चेक करते रहिए और देखते रहिए कि कब आपका एडमिट कार्ड शो हो रहा है, तो आपको भी मालूम हो जाएगा। बात यह है कि जो 28 वाले हैं उनका एडमिट कार्ड, मतलब जो हॉल टिकट बोलते हैं, एग्ज़ाम में आपको एंट्री मिलेगी जिससे वो आपका 26 से डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो उसी तरीके से आप लोग का पेपर होगा, ठीक। मुझे लगता है कि जो फर्स्ट फेज का होंगे उनका अब शायद कहीं प्री एडमिट कार्ड शो होना शुरू हो गया हो। जो फेज़ वन है वो 28 तारीख से लेकर 4 जनवरी तक चल रहा है, ठीक। मैंने बोला भी था कि ये कम से कम दो या तीन फेज तो रहेगा ही, और देखते हैं कितने फेज में चलता है, धीरे धीरे सब इन्फॉर्मेशन आती जाएगी। और फिलहाल जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं अभी आपको बता दिया हूँ, काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न हो रहा है वो भी मैं बता रहा हूँ। दूसरी चीज़, सेंटर इधर उधर आपका नहीं होगा, सेंटर चेंज होने का बस एक परसेंट पॉसिबिलिटी है, केवल एक परसेंट, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, सेंटर आपका चेंज नहीं होगा, मुझे पूरा पूरा यकीन है। अगर आपने सेंटर जहां दिया है वहीं आपका सेंटर होगा, ठीक। अगर कुछ लोग चाहते हैं कि हम सेंटर चेंज करवा ले तो वो इम्पॉसिबल है, वो सेंटर चेंज नहीं हो सकता है, इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक। और जो भी आपको इसके अलावा कंफ्यूजन हो रहा हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। दूसरी चीज़ कि मॉक टेस्ट कैसा होगा, मतलब मॉक टेस्ट बोल रहा हूँ, ऑनलाइन पेपर कैसा होता है, किस तरीके से होता है, जो पहली बार देने जा रहे हैं उनके लिए मैं एक वीडियो बना के बता दूंगा किस तरीके से ऑनलाइन एग्जाम होता है, हर एक चीज़ मैं बता दूंगा। बस आप लोग अपना सपोर्ट और आपका आपका ध्यान इस चैनल पे होना चाहिए। तो चलिए इसी के साथ मैं इस वीडियो को अभी ख़त्म कर रहा हूं, और जो भी आपके डाउट, कमेंट्स, जो भी आपकी दिक्कत, क्वेरी जो भी हो, सब आप कमेंट करके पूछ सकते हैं मुझसे, मैं ज़रूर आपका आपके समस्या का समाधान जरूर करूंगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and thank you.